दोस्तों, वीडियो का थंबनेल देखकर के आपने अंदाज़ा लगा लिया होगा कि आज का जो वीडियो है ये कंपैरिजन वीडियो है, जहां पर हम कंपेयर करने वाले हैं Tata Punch के बेस मॉडल प्योर को प्योर रिदम मॉडल के साथ में, और आपको बताएंगे इन दोनों ही वेरिएंट्स के बीच में आपको कितने प्राइस और फीचर का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, और आपको बताएंगे भी कि आपको इन दोनों ही मॉडल्स में से कौन सा मॉडल अपने लिए कंसीडर करना चाहिए। तो दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं दोनों की प्राइजेस और उनके Diffrences के बारे में। तो दोस्तों, पंच का बेस मॉडल प्योर आपको five lakh ninety nine thousand nine hundred rupees के एक शोरूम कॉस्ट पर मिलता है, जबकि प्योर रिदम के लिए आपको करीब six lakh thirty four thousand nine hundred rupees ex showroom cost के ऊपर पे करने होते हैं। डिफरेंस अगर आप देखें तो करीब आपको इन दोनों ही मॉडल्स के बीच में थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, और इस थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ के डिफरेंस में आपको फीचर के टोटल पाँच Diffrences देखने को मिलते हैं। और इन पांचों में सबसे पहला डिफरेंस आता है म्यूजिक सिस्टम का। दोस्तों, प्योर रिदम मॉडल अगर आप परचेज करते हो तो यहाँ पे आपको हरमन वाला मैनुअल म्यूजिक सिस्टम दिया गया है, जिसके अंदर आपको A M, F M, U S B, aux और ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी मिल जाती है, जबकि बेस मॉडल प्योर के अंदर आपको कोई म्यूजिक सिस्टम ऑफर नहीं किया जाता। दूसरा डिफरेंस आता है स्पीकर्स का। प्योर रिदम मॉडल में अगर आप जाते हैं तो यहाँ पे टोटल आपको चार स्पीकर्स दिए जाते हैं जो कि चारों दरवाजों में लगे होते हैं, लेकिन बेस मॉडल प्योर के अंदर आपको कोई भी स्पीकर नहीं दिया जाता। तीसरा डिफरेंस आता है steering mounted audio and calling controls का। दोस्तों, अगर आप प्योर रिदम मॉडल परचेज करते हैं तो यहाँ पे आपको स्टीयरिंग व्हील के ऊपर steering mounted audio and calling controls भी दिए जाते हैं, जबकि बेस मॉडल प्योर के लेने पर आपको स्टीयरिंग के ऊपर कोई भी कंट्रोल नहीं मिलते हैं। चौथा डिफरेंस आता है यूएसबी सॉकेट का। दोस्तों, अगर आप प्योर रिदम मॉडल परचेज करते हैं तो यहाँ पे आपको डैशबोर्ड के अंदर यूएसबी पोर्ट भी ऑफर किया गया है, जबकि बेस मॉडल के अंदर आपको यूएसबी पोर्ट नहीं मिलता। और लास्ट डिफरेंस आता है एंटीने का। तो दोस्तों, प्योर रिदम मॉडल के अंदर आपको क्योंकि म्यूजिक सिस्टम दिया गया है तो यहाँ पर आपको रेडियो एंटीना भी मिल जाता है, जबकि बेस मॉडल प्योर के अंदर आपको कोई एंटीना भी नहीं दिया गया। तो ये थे पांच Diffrences इन दोनों ही मॉडल्स के बीच में। उम्मीद करता हूँ आपको Diffrences समझ में आए होंगे। बात करें आपको कौन सी कार परचेस करनी चाहिए, तो सिर्फ आपको अगर म्यूजिक सिस्टम की रिक्वायरमेंट है अपनी कार के अंदर तो आप प्योर रिदम मॉडल परचेस कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों याद रखें कि प्योर रिदम भी एक तरीके का बेस मॉडल ही है, जिसके अंदर आपको रियर की power windows, remote centre door locking और टच स्क्रीन म्यूजिक सिस्टम जैसे फीचर्स नहीं मिलते। तो अगर आप प्योर रिदम मॉडल परचेस भी करते हैं, उसके बाद भी आफ्टर मार्केट अपग्रेड करवाते हैं, तो उससे बेटर है कि आप बेस मॉडल कंसीडर करें और फिर जाकर के उसके अंदर मॉडिफिकेशन करवा करके अपनी रिक्वायरमेंट को पूरा करें। बाकी आपकी क्या राय है आप हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो लाइक करें, चैनल पर आप सब्सक्राइब करें। Thanks for watching Vahan Official.